Hello friends, Swarra's Sweet Delights में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की रेसिपी है ukadiche modak with pineapple flavour और बहुत ही अच्छे लगते हैं ये, रेगुलर उकड़ी के मोदक जैसे ही है, सिर्फ स्टफिंग में हमने थोड़े चेंजेस किए हैं और रेसिपी बड़ी आसान है। तो चलो शुरू करें ये रेसिपी। और रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, नीचे बेल बटन है उसे क्लिक कीजिए जिससे आपको नए नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। रेसिपी के डिटेल Ingredients मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, उन्हें आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे मैंने एक पैन रखा है गरम करने के लिए और उसमें हम डालेंगे एक कप पानी। जितना हम चावल का आटा लेंगे उतना ही हमें पानी लेना है। मैंने यहाँ पे एक कप चावल का आटा लिया है, ये भी मैंने इसी कप से नापा है, आप एक ही मेजरमेंट रखें। इसमें हम डालेंगे एक चुटकी नमक स्वाद के लिए। इसमें मैं डालूंगी एक छोटा चम्मच घी। घी से ये मोदक बहुत सॉफ्ट बनते हैं। इसमें मैं डालूंगी आधा चम्मच चीनी। ये ऑप्शनल है, बहुत सारे जन कवर में चीनी नहीं डालते हैं, लेकिन बिल्कुल थोड़ी सी हम डालेंगे जिससे मोदक की टेस्ट और अच्छी आती है। गैस की आंच मैंने बढ़ा दी है जिससे इसमें जल्दी उबाल आ जाएगा। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने और भी मोदक के वीडियो की लिंक दी हुई है, आप उन्हें भी चेक कर सकते हो। आप यहाँ देख सकते हो पानी में बबल्स आ गए हैं। गैस को मैं अभी धीमा ही करूँगी और इसमें हम डालेंगे ये एक कप चावल का आटा। और जैसे ही हम चावल का आटा इसमें डालेंगे हमें इसे मिक्स करना है अच्छी तरह से। इसे अब मैं ढक के रख दूंगी और गैस मैं अब बंद कर दूंगी और तुरंत हम इसे ढक के एक पाँच से सात मिनट के लिए साइड में रख देंगे। इस आटे को हमने दस मिनट के लिए ढक के रखा था और अब हम इसे एक बोल में निकालेंगे और हमें इसे गूंथना है, इसका एक डो बना लेना है। जब ये हल्का गर्म होता है उसी समय में हमें इसे गूंथना है। इसे हम गूंथ लेंगे। और यहाँ पे मैंने एक ठंडे पानी का बोल लिया है, उसमें हम हाथ ऐसे डुबाएंगे और हम ऐसे मसल मसल के इसे गूंथ लेंगे। ये काफ़ी गर्म है पर हमें इस टेक्निक को इस्तेमाल करना है। हाथ डुबो के हमें गूँथ लेना है, जिससे हमारा ये आटा डो जो है बहुत अच्छा सॉफ्ट हो जाएगा। और अगर आप बासमती चावल का आटा इस्तेमाल करोगे तो आपके मोदक और अच्छे बनेंगे और शाइन भी आ जाएगी मोदक को। हम इसका अच्छा एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। आप यहाँ देख सकते हो हमारा आटा तैयार है और इसकी सॉफ्टनेस भी आप देख सकते हो। एक कप पानी हमने उबालते समय इस्तेमाल किया है और गूंथते समय मैंने करीबन एक चौथाई कप पानी का इस्तेमाल किया है। लेकिन पानी आपको कम ज़्यादा लग सकता है, ये पूरी तरह से आटे की कंसिस्टेंसी पे है। अगर आटा आपका मोटा है तो आपको पानी ज़्यादा लग सकता है और अगर बहुत ही फाइन है तो पानी की मात्रा आपको कम लग सकती है। तो इस आटे को हम ढक के ही रखेंगे। अगर हमने इसे ऐसे ही खुला छोड़ दिया तो मोदक बनाते समय हमारे मोदक्स में क्रैक आ जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है और उसमें मैं डालूंगी एक कप ताज़ा कसा हुआ नारियल। इसमें मैं डालूंगी एक चौथाई कप pineapple crush. अगर आप ताज़ा पाइनएप्पल डाल रहे हो तो आप आधा कप भी इसे डाल सकते हो, पर मैं एक चौथाई कप डाल रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही कॉन्सेंट्रेटेड होता है, इसमें चीनी भी होती है और ऊपर से भी हम इसमें चीनी थोड़ी डालने वाले हैं। और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप चीनी और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें चीनी की मात्रा आप आपके इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हो तो आप ज़्यादा चीनी इसमें डाल सकते हो। हम इसमें इलायची या जायफल ऐसा कोई भी एक्स्ट्रा फ्लेवर नहीं डालेंगे क्योंकि हम ये pineapple modak बना रहे हैं। अगर हमने इलायची या कोई दूसरा फ्लेवरिंग डाला तो पाइनएप्पल का स्वाद कम हो जाएगा, उसकी जो एक खुशबू है वो कम हो जाएगी। अब यहाँ देख सकते हो स्टफिंग हमारा ड्राई हो गया है और हम इसे अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे। इस आटे के हम छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। यहाँ पे मैंने एक बॉल लिया है और हाथ में हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे और हमें इसकी एक कटोरी बना लेनी है इस तरह से। यहाँ पे मैं आपको एक और इजी टेक्निक बताती हूँ। हमने थोड़ा सा तेल लगाया है और हम इसे बेलेंगे और ये बड़ी आसानी से हो जाता है इस तरह से।
अब हम मोदक बना लेंगे। ये स्टफिंग भी हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है और इसमें बीच में हम स्टफिंग डाल देंगे। और अब हम इसे ऐसे फोल्ड करते जाएंगे। हमें इसी की कलियां बनानी है कुछ इस तरह से। सारे मोदक की हम कर लेंगे साइड से। और अब हम इन सारों को इकट्ठा लाएंगे। आप देख सकते हो हमारा ये मोदक तैयार है। इसी तरह से हम सारे मोदक बना लेंगे। अगर आपको हाथ से ऐसे बनाने में दिक्कत आती है तो मोदक का मोल्ड आता है मार्केट में, उससे भी आप इसे बना सकते हो। यहाँ पे मैंने एक बर्तन लिया है जिसमें मैंने नीचे पानी से भर दिया है और मैंने इसे एक पाँच से दस मिनट से मैं इसे गर्म करने रखी हूँ। और ऊपर हमने एक छन्नी रखी है। इस छन्नी में अब हम मोदक अरेंज करेंगे। आप ढोकला स्टीमर या इडली स्टैंड का भी इस्तेमाल कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोदक के रेसिपीज़ है जो मैंने इडली स्टैंड में स्टीम किए हैं, तो आप उसे चेक कर सकते हो। आप कुकर का भी इस्तेमाल कर सकते हो इन्हें स्टीम करने में। और इसे मैंने हल्के से ग्रीस किया है ऑयल से। हमारे तैयार मोदक हम एक एक करके रखेंगे इस पे। हमने सारे मोदक स्टीम करने रख दिए हैं और इसके ऊपर हम ढक्कन रख देंगे जिससे ये अच्छे से स्टीम हो जाएगा। और हमें इसे तेज़ आंच पे 20 से 25 मिनट के लिए अच्छे से स्टीम करना है। 20 से 25 मिनट हो गए हैं और आप यहाँ देख सकते हो मोदक को अच्छी शाइन आ गई है और ये पक भी गया है अच्छे से। तो हम गैस बंद कर देंगे। आप जितना अच्छा आटा लोगे, अगर आप बासमती चावल का आटा इस्तेमाल करोगे तो मोदक को और अच्छी शाइन आएगी और ज़्यादा शाइन आएगी। जब भी आप मोदक का आटा ले रहे हो तो आपको ये ध्यान में रखना है कि वो नए चावल का हो, जिससे ये इसमें स्टिकीनेस ज़्यादा हो, नमी ज़्यादा हो और उससे शाइन बहुत अच्छी आती है। ये मोदक जब थोड़े गर्म रहते हैं उसी समय हमें धीरे से उन्हें सेपरेट करना होता है, क्योंकि अगर ये पूरी तरह ठंडे हो गए तो ये एक दूसरे से चिपक जाते हैं और फिर टूट सकते हैं। इसलिए गरम-गरम ही हमें इसे छुड़ाना है। आप चाहो तो आपके हाथ को ठंडे पानी में थोड़ा डिप कर सकते हो, जिससे आपको चटका नहीं लगेगा। मैं आपको एक मोदक खोल के बताती हूँ।
आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट बना है इसका कवर। आप इसकी स्टफिंग भी देख सकते हो और इसका कवर भी बहुत ही सॉफ्ट है, स्वाद में बहुत अच्छे लगते हैं। तो इस रेसिपी को इस गणेश चतुर्थी पे आप ज़रूर बनाइए। उकड़ी के मोदक में हमने ट्विस्ट दिया है पाइनएप्पल का। नीचे मैंने स्ट्रॉबेरी मोदक, मैंगो मोदक भी डाले हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उन्हें भी आप चेक कर सकते हो। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अच्छी लगे रेसिपी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।